तो आज हो गया Exercise 3.3 के क्वेश्चन 5 की वीडियो में। फाइंड द वैल्यू ऑफ 5 के 1 पार्ट और 2 पार्ट, ठीक है, ये दो पार्ट हैं क्वेश्चन 5 में, और फिर क्वेश्चन 6 की वीडियो में चलेंगे। पर इसको क्वेश्चन को करने से पहले, क्वेश्चन 5 के दोनों पार्ट करने से पहले जाके 3.3 की जो मैंने फॉर्मूले वाली वीडियो बनाई है, जिसमें सारे मैंने 11 फॉर्मूले बताए हैं, वो जाके ढंग से पढ़ लेना। साइन एक्स प्लस वाई क्या होता है, साइन एक्स माइनस वाई क्या होता है, सारे ढंग से लर्न होने चाहिए, तभी ये एक्सरसाइज का क्वेश्चन 5 होगा, ठीक है। तो हमें दे क्या रखा है, साइन 75 डिग्री। तो 75 डिग्री को मैंने सोचा सबसे पहले हम लोग लिखते हैं सॉल्यूशन। साइन 75 डिग्री को मैं लिख सकता हूं, कुछ ऐसे जो मेरे को वैल्यू पता हो। इसमें लिखना है कि कुछ वैल्यू मुझे पता हो, जैसे मुझे 45 पता है, साइन 45 क्या होता है, और मुझे साइन 30 पता है क्या होता है, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, 45 प्लस 30 डिग्री, और यही मैंने ब्रैकेट में बंद कर दिया। तो अब मैंने देखा ये मेरा फॉर्मूले जैसा बन गया। मतलब हमारा एक फॉर्मूला था कि साइन ब्रैकेट में x प्लस वाई का फॉर्मूला क्या होता है, तो उसमें था साइन x इंटू में कॉस वाई, ठीक है, साइन x इंटू में कॉस वाई, यहाँ पे प्लस साइन है तो यहाँ पे भी प्लस साइन, कॉस एक्स और साइन वाई, ये हमारा फॉर्मूला था। तो मैंने देखा साइन, इसको मैं एक्स मानूं और इसको वाई मानूं तो साइन एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स क्या हो गया हमारा 45 डिग्री, यहाँ पे x क्या हो गया 45 डिग्री और y क्या हो गया हमारा 30 डिग्री। ये चीज हो गई, समझ में आ गई सब लोगों को। तो इसका हम फॉर्मूला पुट कर देते हैं। साइन x प्लस वाई का क्या फॉर्मूला होता है, साइन x मतलब क्या है, साइन x क्या है यहाँ पे 45 डिग्री इंटू में कॉस वाई, कॉस वाई क्या है 30 degree plus cos x, x क्या है 45 डिग्री और साइन वाई, वाई क्या है 30 डिग्री। यही पुट करते जाओ सबकी वैल्यू, आंसर आता जाएगा। साइन 45 क्या होता है one by root two, cos thirty क्या होता है वन बाय टू का उल्टा root three by two. One by two का उल्टा क्यों बोला मैंने, क्योंकि जो साइन 60 की वैल्यू होती है वही कॉस 30 की वैल्यू होगी, और जो साइन 30 की वैल्यू होती है वही कॉस 60 की वैल्यू होती है। साइन 30 की वैल्यू वन बाय टू होती है और कॉस 60 की भी वैल्यू वन बाय टू ही होती है। साइन 60 की value root three by two होती है और वही कॉस 30 की value root three by two होती है, ठीक है। तो कॉस 30 है यहाँ पे मैंने लिख दिया root three by two plus में कॉस 45 और साइन 45 की एक ही वैल्यू होती है वन बाय रूट टू, ठीक है। साइन 45 और कॉस 45 ये दोनों सेम होते हैं, one by root two, one by root two. तो मैंने इसकी जगह पे रख दिया वन बाय रूट टू और साइन थर्टी मुझे पता है वन बाय टू, तो इन दोनों को मैंने इंटू करा तो ये आ गया root three into one root three upon में root two into two two root two, ठीक है। यहाँ पे मैंने रूट टू लिख दिया, प्लस का साइन हमारे पास है ही सही, वन इंटू वन वन रहेगा, अपॉन में रूट टू इंटू टू क्या हो जाएगा टू रूट टू। तो अब मैंने सोचा एलसीएम ले लेते हैं, बीच में प्लस का साइन है, एलसीएम आ गया टू रूट टू। तो जब नीचे दोनों सेम हो ना और तब अपन एलसीएम लें तो ऊपर का भी सेम टू सेम लिखाई में आ जाता है, root three plus one, root three plus का वन, ठीक है, ये आ गया हमारा। अब कुछ करना ही नहीं है, मतलब हमारे पास किसकी वैल्यू आ गई डायरेक्ट साइन 75 डिग्री की वैल्यू क्या आई हमारे पास root three plus one by two root two. Direct answer निकल के आ रहा है। अगर कोई पूछे साइन 75 डिग्री क्या होता है डायरेक्ट बताओ root three plus one by two root two. यहीं पे हमारा Exercise 3.3 का क्वेश्चन 5 का फर्स्ट पार्ट खत्म होता है। सेकंड पार्ट देख लेते हैं इसका। तो क्वेश्चन 5 का सेकंड पार्ट पे आ गए, पर फर्स्ट पार्ट में हमें क्या दिया हुआ था, साइन 75 की वैल्यू, ठीक है, वो निकाल ली थी हमने। अब सेकंड पार्ट में क्या दिया हुआ है, टेन फिफ्टीन की वैल्यू। तो मैं इसको लिख सकता हूं कि भाई टेन फिफ्टीन को मैं क्या लिख सकता हूं, 45 में से 30 गया, 15 ही तो बचता है। तो मैं इसको लिख दूंगा 45 डिग्री माइनस 30 डिग्री, क्योंकि 45 की भी वैल्यू मुझे पता है, टेन पैंतालीस, और टेन थर्टी की भी मुझे वैल्यू पता है। तो ये आ गई टेन एक्स माइनस वाई का फॉर्मूला, और टेन एक्स माइनस वाई मतलब एक्स वाई लो या फिर ए बी लो, कुछ भी ले सकते हो। तो टेन एक्स माइनस वाई का फॉर्मूला मैंने बताया था बेसिक में, टेन एक्स माइनस का टेन वाई, ठीक है, और अपॉन में one plus tan x into में टेन वाई। तो यही हम इधर पुट कर देंगे। X क्या है इधर 45 डिग्री, y वापस क्या है इधर 30 डिग्री, तो हम पुट कर देते हैं। टेन एक्स है मतलब क्या है 45 डिग्री माइनस टेन वाई है मतलब 30 डिग्री अपॉन में वन प्लस टेन पैंतालीस इंटू में इंटू में टेन थर्टी डिग्री, ठीक है, यहाँ पे इंटू है, डॉट का मतलब इंटू, समझ जाया करो अपने आप। तो टेन पैंतालीस की वैल्यू मुझे पता है वन माइनस टेन थर्टी की वैल्यू होती है वन बाय रूट थ्री, ठीक है, तो यहाँ लिख दिया one by root three upon में वन प्लस टेन पैंतालीस की वैल्यू वापस मुझे पता है वन, और टेन थर्टी की वैल्यू होती है इंटू में है ना, यहाँ पे into one by root three. तो अब ऊपर हम लोग यहाँ पे वन डाल के एलसीएम ले लेते हैं, ये हमारी मेन लाइन हो जाएगी। यहाँ पे हमने एलसीएम लिया तो रूट थ्री और रूट थ्री ऊपर चला गया मतलब रूट थ्री माइनस वन, तो ये ऊपर का एलसीएम हो गया। और यहाँ पे हमने लिया वन इंटू में वन बाय रूट थ्री है ना, तो किसी भी चीज को वन इंटू करोगे तो वही चीज रहेगी। तो मतलब क्या आ गया इधर वन प्लस वन इंटू में वन बाय रूट थ्री क्या हो गया वन बाय रूट थ्री। अब इसका एलसीएम ले लेंगे हम लोग, तो ऊपर क्या है root three minus one upon में रूट थ्री, ये हमारी मेन लाइन। नीचे हमने लिया रूट थ्री एलसीएम, तो ऊपर क्या आ गया रूट थ्री प्लस वन। तो अब इसको हम उल्टा कर देंगे, मतलब ऊपर की जो पूरी चीज है उसको बिल्कुल बीचों बीच लाके नीचे वाले को उल्टा कर देंगे। मतलब क्या कहना चाह रहा हूं मैं, root three minus one by root three को बिल्कुल यहाँ बीचों बीच लिख देंगे, और ये जो नीचे वाली चीज है ना इसको उल्टा करके इंटू में कर देंगे। यहाँ रूट थ्री नीचे है ऊपर आ जाएगा, और यहाँ पे रूट थ्री प्लस वन ऊपर है, यहाँ पे रूट थ्री प्लस वन नीचे आ जाएगा। यहाँ पे रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो चुका है, तो मेरा बचा क्या है यहाँ पे root three minus one upon में रूट थ्री प्लस वन। तो जब भी मेरा ऐसे बचे root three minus one upon में रूट थ्री प्लस वन या फिर root three upon root three ऐसा कुछ बचता है, तो मैं यहां से रैशनलाइज कर लेता हूं। मतलब जो साइन नीचे हो ना उसका उल्टे साइन से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर लेता हूं। यहाँ क्या है रूट थ्री प्लस वन, तो मैं ऊपर क्या कर दूंगा root three minus one upon में रूट थ्री माइनस वन। हमेशा यही करना, हमारे टेंथ में भी कुछ फॉर्मूलोज में ऐसा हुआ है, कुछ कुछ क्वेश्चंस में भी ऐसा हुआ है कि जब भी हमें कुछ ऐसा दिया हो तो नीचे वाले को देखते हैं और उसका उल्टा ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं। मतलब क्या है मेरे कहने का, ध्यान से समझो भाई। यहाँ तक तो सबको समझ में आ गया कि हमने उल्टे साइन से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई करा। अब क्या करेंगे, यहाँ भी सेम है, यहाँ भी सेम है, इन दोनों को और नीचे वाले इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। मतलब ऊपर क्या है, root three minus one into में रूट थ्री माइनस वन, तो ये मेरा हो गया रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर। ठीक है, अगर ए दे रखा हो, अगर यहाँ पे हमें ए दे रखा हो और वापस इंटू में ए हो तो ए स्क्वायर हो जाता है। वैसी चीज यहाँ पे है root three minus one into में root three minus one is equals to root three minus one का होल स्क्वायर। अब ये मैंने देखा कि ये ए प्लस बी और ये ए माइनस बी, तो इसका फॉर्मूला लग जाएगा। तो A plus B A minus B, अगर ये दोनों ब्रैकेट में हो और ए माइनस बी, तो इसका क्या फॉर्मूला होता है, A square minus B square. तो ए क्या है यहाँ पे रूट थ्री, मतलब रूट थ्री का स्क्वायर माइनस बी क्या है यहाँ पे वन है और यहाँ पे वन का स्क्वायर। अब यहाँ से हमने ऊपर का सेम ही रहने देना है, रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर, रूट थ्री का स्क्वायर हो गया यहाँ पे थ्री माइनस का माइनस वन का स्क्वायर हो गया यहाँ पे वन। ठीक है, थ्री में से वन गया, यहाँ बचा टू, बाकी ऊपर का सेम चलने दो अभी। अब मैंने देखा ऊपर फॉर्मूला लग रहा है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो मैंने इसको खोल दिया। ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square minus two A B plus का बी स्क्वायर। तो यहाँ पे हो गया ए। अब ए का स्क्वायर करना है तो मतलब रूट थ्री का square minus two into A क्या है रूट थ्री इंटू में बी क्या है वन इंटू, अब इंटू नहीं होगा टू ए बी हो गया ना, यहाँ पे प्लस आएगा बी का स्क्वायर, बी क्या है वन है, मतलब वन का स्क्वायर अपॉन में टू है ही सही। रूट थ्री का स्क्वायर वापस हो गया हमारा थ्री माइनस में two into root three into one क्या हो गया टू रूट थ्री प्लस का वन का स्क्वायर क्या है वन अपॉन में थ्री। तो अब मैंने देखा ये वाला पॉजिटिव और ये वाला पॉजिटिव, तो मैं इन दोनों को प्लस कर लेता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या करा थ्री प्लस का और वन प्लस का, मतलब ये फोर हो गया, माइनस का टू रूट थ्री यहाँ पे है ही सही, अपॉन में टू है ही सही। यहाँ से मैंने ऊपर से सोचा मैं टू कॉमन ले सकता हूँ, तो मैंने टू कॉमन लिया तो अंदर बचा टू माइनस रूट थ्री। ठीक है, एक बार मल्टीप्लाई करके देख लेना, अगर इसको मल्टीप्लाई करा तो टू टू जा फोर हो जाएगा, फोर आ ही रहा है, और इसको मल्टीप्लाई करा तो two into root three two root three हो जाएगा और बीच में माइनस है ही सही। तो इस पूरे ऊपर वाले को खोल के मैंने ये लिख दिया अपॉन में टू, टू से टू कैंसिल, और ये क्या आ गया टू माइनस रूट थ्री। मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन फाइव का पार्ट टू की वैल्यू है ये टेन फिफ्टीन डिग्री की वैल्यू आ गई हमारे पास टू माइनस रूट थ्री। ठीक है, तो Exercise 3.3 का क्वेश्चन फाइव का सेकंड पार्ट भी खत्म होता है।